हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी का कॉमिक वर्ड टू पैंट ओ पर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अनिल मोहन का नौविल कौन लेगा ताज जो कि अनिल मोहन की ताज सीरीज का तीसर और आखरी नौविल है इसके पहले के दो नौविल जीत का ताज और ताज की दावेदार आपको अनिल मोहन की प्लेलिस में मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अनिल मोहन का उपन्यास कौन लेगा ताज देवराज चौहान और मोना चौधरी से हाकिम की खौफनाक टक कर कौन लेगा ताज तेवराज चौहान और मोना चौधरी मुदरनात और बेला उस गुप्त जगे से बाहर निकले वो रास्ता बंद होते ही पुनाओने काटेदार ज़ाडियों का सामना करना पड़ा जैसे तैसे उन ज़ाडियों को पार करके वो दोनों बाहर आए और ठेटा कर एक दूसरे को देखा मोना चौधरी के कंदे पर काली बिल्ली मौजूद थी बर्बस ही उसके होटो पर मुसकान उभराई पूफ जर्म की यादें आईने की तरह उनके सामने थी तब दोनों के भी जगड़ा क्यों बढ़ा किसने बढ़ाये और फिर अन तुम्हें कैसे सब कुछ बिखर कर तभा होता चला गया पहले जन्म की बातें याद आने पर तुम्हें कैसा लग रहा है देवराज चौधरी मुसकराई अच्छा लग रहा है देवराज चौधरी के होटों पर भी बराबर मुसकान उगरी पड़ी थी अगर तुम समझदारी से काम लेते तो शायद जगड़ा न हो पाता मोना चौधरी क्यों उठी और तुम बिना सोचे समझे जल्दबाजी ना करती तो शायद जगड़ा ही न होता मिल बैठकर बात खत्मी की जा सकती थी देवराज चौधरी ने सिर्हा कर का जो तुमें ठीक सला दे रहे थे उन्हें तुम गलस समझती नहीं और गलस सला देने वाले को तुमने सिराको पर बिठा रहा था इसी वज़े से पूरे ठीक तो तुम भी नहीं थे मौना चौधरी ने उसकी बात काटी देवराज चौधर ने सिग्रेट सिलकागर कश लिया हमारे बास वक्त कम है देवराज चौधर ने सोच बरे सरमे का अगर ये बाते हम किसी और वक्त के लिए रख ले तो भैतर रहेगा दालू ने अनुष्ठान करके हाकिम को बुला लिया और अमरत्व कर चिके हाकिम को समाथ करने का रास्ता हमारे पास ना हुआ तो एक बार फिर तवाई मत सकती है तुम ठीक कहते हो मुना चौदरी का चैरा कठो रोने लगा दालू ने मुझसे बहुत बड़ी गद्दारी की है उसने सला देने के तौर पर मुझे धोके में रखकर मेरे से अंजाने में ऐसे काम करवा डाले जो कि उसकी योजना के हिस्से थी वह मुझे रास्ते से हटाना चाहता था और हटा भी डाला तौर मारी मॉत के बाद नगरी वाले यहिसे मज़ते हैं कि मुझे और मैंने तौर मैंने मारा है जबके हकीकत यह रही कि तौर μीरार जान ले ली ती और जब तुम बच गई तौर मैं बच गई तो दालू ने दोके से ज़ोड़ूंगा मैं दालू को किसी कीमत पर नहीं छोड़ूंगी मोना चौधरी को रहा उठी लेकिन पहले हाकिम से ठक्कर लेनी होगी दालू तक पहुंचने के लिए देवरा चौहन के आवाज में गंबीरता आ गई थी और गुरूवर के मताविक जब हमें अपने पहले जन्म की याद आईगी तब दालू हाकिम को बलाने के लिए अनर्ष्टान की शुरुआत करने का प्रवंद कर रहा होगा इससे पहले के अनर्ष्टान के प्रशाथ हाकिम प्रकट हो तो मैं वो किताब हासल कर लेनी चाहिए जिसमें ये दर्जे की अमरत्व रावत हाकिम को कैसे खत्म किया जा सकता है इसके लिए मुझे अपने पूर्जर्ण की महल में जाना होगा वहां मैंने खास जगह पर किताब को छिपा दिया था और उस महल में मैं पहले भी जा चुकी हूँ उसी महल के कुएं से गीत लाल ने मुझे इस तलिसमे ढखे ला था तब मैं नहीं जानती थी कि वो विशाल महल कभी मेरा ही महल था देवराद चौन ना मोना चौधरी को देखा वहां तक पहुशने का रास्ता मालूम है तुम्हें की महल कहाँ पर है देवराद चौन ना पूछा हाँ तलिसमे बाहर है वो महल लेकिन बाहर निकलने का रास्ता हमें नहीं मालूम है तलिसमे कदम कदम पर मोना चौधरी के होटो पर अजीब सी मुसकान देकर देवरा चान खामोश हो गया हाँ तलिस्मे के बाहर है वो महर लेकिन बाहर निकलने का रास्ता हमें मालूम नहीं है तिलिस्मे कदम कदम पर मोना चौधरी के होटो पर अजीव सी मुस्कान देखका देवरा चौन खामोश हो गया तुम ये बात क्यों भूल रहो कि मुझे अपने पूर जणम की सब बाते याद आ चुकी तिलिस्मे मेरी देने याँ खत्रे और भटकाव कभी मैं नहीं भरे थे इसलिए अभी ये तिलिस्मे मेरे लिए उस तरह है जैसे कोई बच्चा रेद पर घर बनाता है और खुदी उसे तोड़ फोड़ देता है देवराद चान ने होट से कोड़कर सेरे लाया तुमारा साथ होना मेरे लिए और अच्छी बात है क्योंकि कई जगर पर तिलिस्मे के तरवाजे तभी खुल सकते हैं जब देवा मेरे साथ हो मोना चौदरी पुना मुस्कराई ऐसा क्यों किया था तुमने दुश्मनी के ना थे ताकि कभी तुम अकेले आकर तिलिस्मे अपनी मनमानी न कर जाओ तिलिस्मे के उन रास्तों का न तोड़ दो जिनने मैं नहीं चाहती थी कि तुम तोड़ सको मोना चौदरी बोली कैसे रास्ते जैसे कि तुम अपनी बस्ती वालों परिवार को तिलिस्म से आजाद ना कर दो वो तिलिस्म तभी तूट सकता है अगर मैं तुम्हारी साहता करूँ वरना कभी नहीं तूट सकता ऐसे और भी कई बाते हैं जो वक्त आने के साथ साथ तुम्हें मालूम हो जाएंगी मोना चौधरी का सर गंबीर हो गया अगर मेरे परिवार वाले बस्ती वाले रास्ते में पढ़ते हो तो पहले में उन्हें तिलिस्मी कैसे आजाद करवाना पसंद करूँगा वो मेरा इंतिजार कर रहे हैं देवराच चाहन बोला अभी ऐसा करने से खास कोई फाइदा नहीं होगा क्यों? डालू ने उस्ताज के दम पर नगरी का समय चक्र रोक रखा है जब तक समय चक्र रुका रहेगा तब तक कोई आजाद होकर भी आजाद ना हो सकेगा इसलिए सबसे पहले नगरी के समय चक्र को चालू करके नगरी को सामान फालतों में लाना है तभी तो लोगों को कैश से निकलने का छुटकारा पाने का एसास हो पाएगा वो जन्म ले सकेंगे उम्र पूरी करके मिट्ति को प्राप्त हो सकेंगे सामान इंसानों की तरह वो सब जीवन व्यतीत कर सकेंगे मोना चौधरी का सर गंभीर था नगरी के समय चकर को पुना चालू करना इतना आसान नहीं देवराच चौन ने गंभीर सर में कहा जानती हूं उसके लिए वो तलिस्मी ताज हासिल करना होगा जिसे कभी तुम कुल्देवी बनने पर पहना करती दी उसी ताज की ताकत के दम पर दालू ने समय चकर को रोक रखा है और इस वक्ट वो ताज दालू की तलिस्मी शक्तियों के पहरे में मौजूद है जिनका मुकाबला करना आसान नहीं लेकिन मेरे लिए कठिन नहीं है मोना चौदरी के दाद भिज गए इस नगरी में तलिस्मी विद्या में मेरे से माहर कभी कोई नहीं रहा मैं दालू के हर तलिस्मी जाल को काट दूँगी तलिस्मी मेरे लिए मामुली से खेल से यादा नहीं है ये जुदा बात है कि तुम तिलिसमी विद्या पूर नहीं कर सके दे इसलिए इस विद्या में इतने माहर नहीं हो सके अगर तुम्हें वक्त मिला होता तो शायद हो जाते तुम नहीं मुझे वक्त नहीं लेने दिया देवराद चौन ने घहरी सांस ली मुझे कुछ बरस और मिल जाते तो मेरी तिलिसमी विद्या पूरी हो जाती परन्तु तुमारे जगड़े मेरी ये विद्या दूरी रह गई मोना चौदरी कुछनी बोली और नगरी के समय चक्र को पुना शुरू करने के लिए तास तक पहुँचने से पहले हमें हाकिम से ठक कर लेनी होगी जो कि आसान काम नहीं है डेवराद चौहन ने का अमरत प्राप्त हाकिम को खत्म करना आसान नहीं मोना चौदरी के चेरे पर कठोरता नजर आने लगी अगर वो किताब मुझे मिल जाती है जिसमें इस बात का खुलासा है कि अमरत प्राप्त हाकिम की जान कैसे ली जा सकती है तो हाकिम किसी भी हालत में बचेगा नहीं मोना चौदरी दात किटकिटा उठी तुम तो कह रही थी कि तुम्हें मालूम है कि वो किताब तुमने महल में किस गुप्त जगह पर रखी थी हाँ मालूम है लेकिन इस बात का क्या भरोस है कि उस गुप्त जगह को किसी ने खोजडी निकाला होगा मोना चौदरी ना कठोर निगाउं से देवराच चाहन को देखा हाकिम जानता है कि एक मातर उस किताब में इस बात का जिक्र है कि उसे कैसे खत्म किया जा सकता है ऐसे में क्या हाकिम ने वो किताब तलाश नहीं करवाई होगी देवराच चाहन सोच बरे ढंग से सिरहला कर रहे गया तब ही बिल्ली बोली और मोना चाधरी के कंदे पर हॉले से पंजा मारा जैसे वो वक्त बरबाद ना करके उन्हें आगे बढ़ने को कह रही थी आओ चले देवराच चाहन और मोना चाहन आगे बढ़ गए पाट को आपने पूर प्रकाशे दो उपन्यास जीत का ताज और ताज के दाविदार अवश पढ़ लिए होंगे फिर भी याद दिलाने के तौर पर बता दूके उन दोनों उपन्यासों में आपने क्या पढ़ा जीत का ताज में फकीर बाबा की लाग कोशिशों के बावजूद भी जब जब जगड़े के लिए देवराच चाहन और मोना चाहदरी आमने सामने खड़े हो गए तो क्रोधित होकर फकीर बाबा देवराज चौहान और मोना चौधरी को इनके साथियों के साथ अपनी शक्ती के दम पर पाताल नगरी इसने तिलिस्मी नगरी में पहुचा देते हैं जहां इनका सामना माया भी जादी शक्तियों से होता है देवराज चोहन और मोना चौधरी में हाट जीत का फैसला हो सके इसके लिए फकीर बाबा तिलिस्मी नगरी में मौजूद ताज लाने को कहते हैं जो ताज लाएगा भही जीता माना जाएगा परंतु आगे बढ़ते समय तलिस्मी नगरी के अर्दिश्य शक्तियां एक एक करके सब को गयब कर देती हैं देवराज चोहन और मोना चौधरी बचे रह जाते हैं रास्ते में मोना चौधरी को मुदरानात नाम का बुड़ा वेक्ति मिलता है जो मोना चौधरी को तलिस्मी खंजर देता है कि मुसीवत के वक्त कम्हण को बेला नाम की उफ्ति का साथ मिल जाता है जो अर्दिर शोकर कदम कदम पर देवराज चौधरी की साहिता करते हुए से खतरों से बचाती है अंत में देवरा, चौहान और मोना चौधरी वहां पहुच जाते हैं जहां फकीर बाबा ने पहुचने को कहा था देवरा, चौहान और मोना चौधरी का अजीब अजीब हाथसों से सामना होता है और उन हाथसों से वे बस्ते हुए आगे बढ़ते हैं मोना चौधरी कई जगों पर अपने बुद्ध देखती है वो समझ नहीं पाती कि उसके बुद्ध यहां क्यों है जब वो सुनसान जगे पर भटक रही होती है तो गीत लाल नाम का युवक उसे मिलता है जो कि उसे पाताल नगरी के तलिस में ठकेल देता है जहां से बाहर निकलना संभव नहीं इसी तरह देवरा, चौहान को भी तलिस में फसा दिया जाता है दौनों अलग-अलग खतरों से जूसते हुए तिलिस में भटकते रहते हैं इसी दोरान देवरा, चौहन एक ऐसी बस्ती में पहुंच जाता है जहां वो पूर्जनम में रहा करता था तब भी उसका चहरा यही था बस्ती वाले खुश होते हैं उसे आया पाकर वहाँ वो अपने भरे पूरे परिवार से मिलता है जहन में पूर्जनम की कुछ-कुछ बाते यादा आती है मालूम होता है कि डालू ने नगरी के समय चक्र को रोग रखा है उन्हें कैत कर रखा है और उन सब को पूरा यकीन है कि देवा उने कैसे मुक्ती दिलाएगा देवरा चान का मस्तिश्क इस कदर उलच जाता है कि वो ठीक से सोस समझ नहीं पाता और रात को जब सब नीन में होते हैं तो वो बस्ती से निकल कर आगे बढ़ जाता है फिर उसकी उनलाकात मोना चाधरी से होती है जो मौत की मुँँ में फजी हुई है देवरा चान उसे बचाता है यदा गदा अरदिर्श बेला उसकी सहायता करती रहती है मिलने पर देवरा चान और मोना चाधरी में ये तैह होता है कि यहां खतरे बहुत हैं दौनों का मिलका रहना ठीक है जब ताज हाथ में आएगा तो उसे बीच में रखकत ताज का फैसला कर लेंगे इस तरह देवराज चौहान और मोना चौधरी आगे बढ़ते हुए एक साथ खत्रों का मकाबला करते हैं फखीर बाबा भी इस दर में उनसे मिलता है उधर बेला के साथियों को कैद करके ये जानना चाहता है कि उन्हें नगरी में कौन लाया परंतु उसके सवाल का कोई जवाब नहीं देता तिलिस्म में मौजूद देवराज चौहान और मोना चौधरी को खत्म करनी के अपनी कोशिशे बराबर जारी रहती है वह तरह तरह के हतकंडे आजमाता रहता है जो की दिल्चस्प है आखिरकार बेला उन दोनों को तिलिस्म में मौजूद खूफिया जगह ले जाती है जहां वही मौदरानात मौजूद है जिसने मोना चौधरी को तिलिस्मी खंजर दिया था बेला भी अवसली रूप में सामने आ जाती है तब मोना रुस्तन राओ को याद आता है कि फकीर बाबा की बेटी लाडो से उसका ब्याह होने जा रहा था कि देवा को खतरे में पाकर मंडब छोड़कर उसे लाडो के भाई कालूराम को मारने जाना पड़ा रुस्तन राओ और लाडो में पूर्जनों की दिल्चस्प बाते होती ह रुस्तन राओ जादा देर लाडो के पास नहीं रह पाता और फकीर बाबा रुस्तन राओ को तिलिस में बेज देता है कि वो वहां देवराद चौन मोना चौदरी की साहिता करे उन्हें पूर्जनों की बाते याद दिलानी की कोशिश करे उधर मुतरानाद मोना चौदरी को उस बस्ती में बेज़ता है जहां उसकी मा रौनक देवी अभी भी मकान में मौजूद है मुतरानाद तो बेला किसी कारणवश दालू से बचने के लिए छिपे हुए हैं देर सो बरस से देर सो बरस से दालू बाबा ने सिद्धियों से भरपूर तिलिस्मी ताज की शक्ति से नगरी का समय चक्र रोक रखा है मुतरानाद उसी गुप्त जगह पर देवरा चौहन और मोना चौदरी को अपनी शक्तियों के दम पर पूर्जन की पूरी याद दिला देता है उधर दालू की कैद में महाजन जब दालू को देखता है तो उसे एका एक पूर्जन की बाते याद आ जाती है वो दालू की जान लेने को दोड़ता है कि दालू से पिंजने में बंद कर देता है दालू को मारने के लिए महाजन पागलों की तरह चीकता चिलाता रहता है। दालू को जब महसूस होता है कि देवा मिन्नों उसके लिए खत्रा बन सकते हैं, उन्हें पूछड़ने की याद आ गई तो उनकी सारी हुकूमत खत्म कर सकते हैं, तो वो हाकिम को बुलाने का फैसल करता है हाकिम को बुलाने के लिए, ताकि हाकिम आकर देवराज चौन और मोना चौदरी को खत्म कर सकें, जिसे भी ये खबर लगती है कि हाकिम को बुलाने के लिए अरंब होने वाला वो काप उठता है, हाकिम को नगरी वाले इंसान न मानकर वहशी जानवर मानते हैं, हाक ताकि वो आकर उन्हें समाप्त कर सके। तब मोना चौधरी को ध्यान आता है कि जब वो देवी थी तब गुरुवर ने एक किताब लिखकर उसे दी थी जो कि नगरी की देवी के पास दी सुरक्षित रहेगी। उस किताब में ये दर्जिता कि अमरत प्राप्त हाकिम से कैसे ली जा सकती है और वो किताब मोना चौधरी के तब की फुराने महल में गुप्त जगर पर रखी हुई है। इससे पहले कि हाकिम प्रकट हो गुरुवर को दी गई उस किताब को पाना जरूरी हो गया ताकि हाकिम का मुकाबला किया जा सके। देवराच चौहान और मोना पूर्सान की तैयारियां पूर्ण हो चुकी थी। केसर सिंग ने दालू बाबा के बताय अनुसार सारे इंतिजाम कर दिये थे। इस समय दालू बाबा और केसर सिंग खुले आसमान के नीचे थे। तैयारियां पूर्ण होने की खबर पाते ही बेसबर दालू बाबा फॉर कि उसे अभी बनाये गया है वो हवन को नया और बिना इस्तमाल हुए नजर आ रहा था पासी में नुष्ठान के दौरान दालो वावा के बैठने के लिए चौकी मौजुद थी जो कि पत्तर की थी और वहीं पन नुष्ठान में इस्तमाल होने वाली धेर सारी सामगरी पासी में जाने किस पेड के दो-दो हाथ बड़े सूखे पत्ते मौजूद थे और भी कई तरह का सामान वह मौजूद था दालो बाबा के बदन पर इस वक सिर्फ सफेद होती थी जिसे कमर में लपेट रखा था गले में कई तरह की मालाय मौजूद थी माथे पर सफेद र सारे प्रबंद पर डाली फिर नजरें उठा कर कुछ दूर बदे जगमहन, बाके लाल राठोर, सोहनलाल, करमपाल सिंग, पाली, घायल पारसनात और पिंजरे में कैर नीलू महाजन को देखा उन सब के हाथ पाउं बांद कर नीचे डाला हुआ था सिर्फ महाजन के हाथ प पारसनात की थी, उसका जिसम यातना दी जाने की वज़े से बुरी तरह घायल था, ये जिदा बात थी कि दालू बाबा के आदेश पर उसके जख्मों पर दवा लगा दी गई थी, जिसकी वज़े से दर्द से उसे कुछ रहत मिल रही थी, केसरे, दालू बाबा के होटो प मिलेंगे, इससे वो बहुत खुश होगा, परसू के घायल जिसम पर पहरेदारों को दवा लगाते रहने का आदेश दे दो, दालू बाबा बोला, जी, अनुष्ठान तीन दिन चलेगा, इस बीच किसी भी कीमत, किसी भी तरह का विग नहीं पढ़ना चाहिए, यहाँ पर ठीक है दालू बाबा, केसर सिंग ने कहा, अगर इन मनुष्य कैदियों ने शोर शराबा पैदा करके अनुष्ठान में विग ने डालने की चेश्टा की तो, इन कैदियों की मुझे चिंता नहीं, यह किसी भी तरह से अनुष्ठान में बादा नहीं डाल सकते, तुम जाकर मेरे आदेश पहरेधारों को दो, और फॉरन वापिस आओ, अनुष्ठान में मेरे साथ बैठना है, जी, कहने के साथ ही केसर सिंग पल्टा, और बड़ी सी दीवार में लगे चोटी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया, दालू अवा आगे बढ़ा, और आसन की मुद्रा में चौकी पर बैठ गया, बगल में दवा रखी सामान नसाइस के एक किताब निकाली, जिस पर काले शेहनील का खुबसूरत कपड़ा बना हुआ था, उसे अपने सामने नीचे रख, कपड़ा खोला, तो किताब इस पस चनजर आई, जो की बहत पुरानी लग रही थी, उसके एक पिंजरे से कैद महाजन चीका, दालू ने सेर उठा कर उसे देखा, फिर व्यंग भरे वाव में मुस्कराया, महाजन ने पिंजरे की सलाकों को इस तरह जंजोडा, जैसे उन्हें तोड़ देना चाता हो, हराम जादे, एक बार मुझे पिंजरे से निकाल दे, मैं तेरे इतने तुकड़े करूँगा कि गिने नी जा सकेंगे, बिखेर कर रख दूँगा तुझे, महाजन गुस्से में चिल्ला उठा, दालू बाबा हॉले से हसा, ये तू नहीं, नील सिंग बोल रहा है, जिसे अपने पूर्जण की बाते याद आ चुकी है, हाँ हरामी मैं नील सो बरस पहले कुत्ता था, और अब बहुत बड़ा कुत्ता बन चुका है तू, महाजन की हालत पागले जैसी हो रही थी, मिन्नो तेरे सामने आई तो उसे क्या जवाब देगा, दालू बाबा हस पड़ा, वो वक्ती नहीं आएगा, जब मिन्नो मेरे सामने पहुँचे, मिन दालू बाबा पुना हसा, हाँ, हसी रोकते हुए दालू बाबा बोला, देवा और मिन्नो तिलिस्मे भसे भटक रहे हैं, इससे पहले कि उन्हें अपना पूर्जनम याद आए, हाके मागर मेरे कहने पर उनकी जान लेगा, अमरत प्राथ हाकिम को मारा नहीं जा सकता, ऐसे में देवा और मिन्नो बचने से रहे, अब तू ही बता कि मिन्नो मेरे सामने कैसे आईगी, वो तो मारी जाईगी, महाजन गुर्राया, मिन्नो ने देड़ सो बरस पहले तुझे राखवाला बनाया था, नगरी और तिलिस्म का, मालिक नहीं, मालूम है, भूला नहीं हो इस इस नहीं ला सकता, इसलिए बहतर यही है कि मिन्नो ही खत्म हो जाए, हाकिम उसे खत्म करेगा, वैसे भी पूर्जनम की याद आने पर मिन्नो को जब मालूम होगा कि मैंने उसके पिता मुदरनात और बेहन बेला को जान से मारने की चेश्टा की है, और अभी भी कर रहा हू तो वो मुझे किसी भी हाल में जिन्दा नहीं छोड़ने वाली है, महाजन ठाहा का लगा उठा, देवी के ताज पर अधिकार जमा रखा है, हाकिम तेरी बात मानेगा, इस पर भी तेरे भीतर मिन्नो का खौफ मौजूद है, जबकि तु इस वक्त नगरी का सबसे ताकतवर आदमी है, दालू बाबा के दाद भिच गए, एक बात और है जो तेरी मौत की वज़ा बनेगी, क्या, मिन्नो को जब मालूम होगा कि तु ने परसी को कैसी कैसी यातना दी है, मुझे किस तरह कैद कर रखा है, तो वो तेरी मौत को और भी करूर बना दीगी, महाजन हसी रो अनुष्ठान कर और बुला ले हाकिम को, ऐसा करने से शायद तेरी जान बच जाए, और हाकिम मिन्नो को खत्म कर दे, महाजन शब्दों को चवागर क्या उटा, ऐसा ही होगा, दालू बाबा दरिंदी की भरे सवर में क्या उटा, अमरत प्राथ हाकिम को कोई नहीं मार सकता और वो आसानी से देवा और मिन्नो को खत्म, दालू बाबा के शब्द अदूरे ही रह गए, उसकी निगाद आई तरब पड़ी, महाजन, सोनलाल, पारसनात, कर्मपाल सिंग, जगमवन, बाकेलाल, लटोर, सबकी निगाभी उस तरब उठ चुकी थी, सबके चेहरे पर एक वही रूप, वही सब कुछ, सफेज सुनैरी के चमकते बाल, वैसी दाड़ी मूचें, दाड़ी लंबी होकर छाती तक जा रही थी, सवस्त लाल सुर्ख चेहरा, वैसा ही सवस्त शरीर, आँखों में अजीब तरह का तेज था, जिसका सामना करना संभव नहीं था, गले में शांथ मदुर में मुस्कान, माथे पर बलों की, बला की गहरी लकीने, गले में जनेईू था जो कमर तक आ रहा था, मुस्कराते हुए पिंजरे में बंद के नील सिंग को देख रहे थी, जगमोन, बाकेलाल, अठा और पारसनात, करमपाल सिंग, सोहनलाल, सबकी निगा बढाम गुरुवर, दालूबावा ने हाथ जोड़ कर कहा, गुरुवर ने मुस्कराते हुए दालूबावा को देखा, फिर आशिरवात देने वाले धंग से हाथ उठाया, और अपने कदम नीचे घायल पड़े पारसनात की तरफ बढ़ा दिये, जिसे की सक्ती से बांध रखा था, हाथ पाउं रस्तियों से जखड़े हुए थे, गुरुवर पारसनात के करीब पहुँचका ठिटके, सबकी उलजन बरी निगाउं गुरुवर पर थी, पारसनात भी पीड़ा बरी निगाउं से गुरुवर को ही देख रहा था, पारसनात महाजन आवेश में ची गुरुवर ना मुस्करा कर महाजन को देखा, देखा गुरुवर, सब कुछ आपकी आँखों के सामने है, महाजन दात पीसकर क्या उटा, डालु ने परसु का क्या हाल कर दिया है, एक जगे से तो परसु के शरीक हड़ी तक नजर आ रही है, अमान विये यातना की हद कर द दालु ने, शराफत तो इसमें ना तो पहले कभी थी और ना अब है, गुरुवर ना अपना मुस्कान भरा चैरा पारसनात की तरफ किया, कैसा है परसु, गुरुवर के ओटों से शेहत सिवरे मीटे सोर निकले, पारसनात गुरुवर को ना पहचान सका, उसना तो पहली ब गुरुवर बोले, ठीक हो जाऊंगा, पारसनात की निकाह गुरुवर पर थी, दवा की जरुवर के होटों पर गहरी मुस्कान थी, नहीं, तो चार दिन में जक्म बढ़ जाएंगे, पारसनात ने कहा, गुरुवर के होटों पर छाई मुस्कान और भी गहरी हो गई, पहले की तरह ही है तू परसू तब भी तू दर्द और जख्मों की परवा नहीं करता तो और अब भी शरीर बदल गया जर्म बदल गया परंतू आत्मा तो तेरी वही है तो कर्म भी तो वही होंगे पारसनाथ ना समझने वाली निगाओं से गुरुवर को देखता रहा गुरुवर होटो पर मुस्कान लिए सीधे खड़े हो गए पारसनाथ ने खुद को बिल्कुल सस्त पाया चेहरे पर हैरानी के भाव उबरे दूसरों का भी यही हाल था जबकि महाजन की ओटों से खुशी से बरी हसी निकली पहचाना नहीं परसू मेरे को गुरुवर ने पूचा नहीं पारसनाथ के ओटों से निकला जैसी उपर वाले के इच्छा जब वो चाहेगा तबी तो पहचानेगा मुझे कहने के पच्छा गुरुवर की मुस्कान भरी मीटी निगा जग्मोहन पर गई तू कैसा है जग्गू अच्छा हूँ जग्मोहन ने तुरन से रहलाया तू भी नहीं पहचान रहा मुझे गुरुवर के सर में भी मुस्कान के भावते जग्मोहन ने इंकार में से रहला दि गुरुवर पहले वाले लहजे में कहते हुए पल्टे और कुछ दूर खड़े दालू बाबा को देखने लगे। आपका अशिर्वात है गुरुवर दालू ने आदर भरे सर में कहा। पर्सु को ठीक करना दखल देना ही तो हुआ गुरुवर दालू बाबा के सर में आदर भाव थी। दालू अगर तू इसे दखल कहता है तो ये तिरी भूल है। मैं तो आज मजबूर होकर अपने भटके हुए शिश्चे को रास्ता दिखाने आया था। परन तू दूसरे शिश्चे को गायल देखकर उसकी साहेता कर दी। गुरूवर के लिए तो सब शिश्चे बराबर है। कोई अच्छा काम करता है तो वो भी मेरा शिश्चे है और जो बुरा काम करेगा उसे भी मैं अपना शिश्चे कहने से पीछे नहीं अटूंगा। शमा करें गुरूवर ये बात तुम्हें योही कह बैटा था। दालू बाबा ने धीमे सर्मे का। गुरूवर मीठी मुसकान लिए दालू बाबा को देखते रहे। कहिए गुरूवर कैसे आना हुआ। दालू बाबा ने पूछा। मैं तो तेरे से पूछने आया था कि न दालू बाबा ने आदर भरे सवर में कहा। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तेरी विद्य में कहीं कोई कमी नहीं रही। मैं इस पश्टी तुम्हें कह रहा हूँ लंबा जीवन जीने का मो त्याकर नगरी का समय चकर पुना चालू कर दो। जो अमानत तुम्हें मिन्नो दे गई थी वो उसे वापिस कर दे और हाकिम को बुलाने के लिए अनुष्ठान मत कर। सब कुछ त्याकर मेरी शरण में आजा मैं तुझे ऐसी विद्धे सिखाऊंगा जो हर शिश्टी को नहीं सिखाई जाती। गुरूवर आप अगर अपमान मैसूस ना करें और मुझे शमा करें तो मैं कुछ कहूँ। कहो दालू मैं अपने शिश्टी की बात का बुरा नहीं मानता। अपनी बात कहने का सबको हक है। गुरूवर अब आप नगरी के कामों में दखल देनी की कोशिश कर रहे हैं। वो कैसे। गुरूवर बराबर मुस्करा रहे थे। आपने कहां मैं नगरी और तलिस्प में मिन्नों को दे दूँ। यह हम लोगों के कामों में दखल नहीं तो और क्या है। दालू बाब अकसर धीमा और शब्दों के आदर था। उस पर आप नगरी के समय चक्र को पुना चालू करने को कह रहे हैं। जबकि आपको नगरी की बातों में दिल्चस्पी नहीं लेनी चाहिए। गुरूवर मुस्कराते हुए इसे देख रहे थे। दालू बाब ने कहने के पच्चा गुरूवर से निगाएं नहीं मिलाई थी। आगे कहो दालू रुक्यों गए। और आप कह रहे हैं कि हाक्यों को बलाने के लिए निस्ठान ना करूँ। ये सब कहना नगरी में दखल गुरूवर के चैरे पर छाई मुस्कान और गहरी हो गई। ये तुम्हारा सोचने का नजरिया है। तब ही तुम इन बातों को नगरी में दखल देने वाली बात कह रहे हो। मेरे नजरिये से सोचो तो ऐसा खुछ भी नहीं है। गुरूवर का सर बहुत मीठा था। मैं सम का भला चाहता हूँ। देर सो बरस पहले भी जब मेरे शिश्य आपस में जगड़ बैठे थे तो मेरे ही शिश्यों ने अपनी जान कमाई थी। मुझे दुख हुआ। अब फिर ऐसा हुआ तो मुझे दुख होगा। मैं नहीं चाहता कि बीता वग पुना खुद को अगर तुम अपने कदम रोक लोगे तो सब ठीक हो जाएगा। मिन्नो को मैं समझा दूँगा। नगरी का एक तिनका भी नहीं बिखरने दूँगा। इस बात की मैं जिम्मेवारी लेता हूँ। शमा करें गुरुवर। कहते हुए मुझे शरम तो आ रही है परन्तु मैं म परन्तु मेरा इस बात पर पक्का यकीन है कि इनसान जैसे कर्म करता है वैसे ही फल प्राप्त करता है। इसलिए मैं तो विद्धा बाढ़ता हूँ। शिश्य अपने कर्म करते हैं ओपर बैटा सबको देखने वाला कर्मों के मताबिक ही फल बाढ़ता है। गुरुवर। गुरुवर की आवाज में वही मीठापन मौजूद था। लालू बाबा ना कुछ नहीं का। हाकिम मेरा बेटा है मेरे से उसने बड़ी बड़ी विद्धा सीख ली। गुरुवर के चैरे पचाई मुस्कान कम नहीं हुई थी। वो विद्धा भी मैंने उसे सिका दी जो क भला करेगा। मुझ पर विश्वास करके देवताओं ने हाकिम को अमरत्व दिया था। परंतु अपने बेटे के मस्तिश्क की सोचों से में हमेशा अंजान रहा। वो तब अमरत्वी प्राप्त होने का इंतिजार कर रहा था जिसके प्राप्त होते ही वो बिरे रास्तों पर चल पड़ा। बहुत समझा है मैंने उसे। परंतु अमरत्व हासल करने के बाद घमंड उसे खा गया था। मेरी एक नहीं सुनी। नहीं मानी मेरी बात। मैं चाहता तो उसका नाश कर सकता था। परंतु हर कोई अपने कर्मों के अनुसार ही फल पाता है। इसलिए मैं खामोश रहा। मैं अपने शिष्ष को समझाने आया था। गुरुवर बराबर मुस्कुरा रहे थे। अब महसूस हुआ कि ये भूल थी मेरी क्योंकि मेरा शिष्ष मेरे कोई रास्ता दिखाने लगा। नहीं गुरुवर मेरा ऐसा कोई रादा नहीं था। हाकिम की बात य जाने क्यों दालू बाबा के चेहरे पर अजीब सी मुस्कान ना चुटी। उसके बाद दालू बाबा ने पास पड़ी छोटी छोटी लकडियां उठा कर कुंड में रखनी आरंब कर दी। सबकी निगाएं दालू बाबा की हरकत पर थी कि एक एक महाजन चीक कर गुस्से स कह उठा। दालू आज मैं मान गया कि तेरे से बड़ा नीच इस नगरी में कोई दूसरा नहीं। दालू बाबा ने मुसकरा कर पिंजरे में बंद महाजन को देखा फिर पुना अपने काम में वैस्त हो गया। कमी ने तूने तो अपने गुरुवर की भी लाज नी रखी। फिर देवी के साथ तो जो कर जाए वही कम है। महाजन खा जाने वाले सवर में कह रहा था। गुरुवर ने तेरे को विद्या सिखा कर जानवर से इंसान बनाया। वरना आज भी तू कहीं बैल चला कर पेड भर रहा हो था। गुरुवर का कर जा तो पूरे जनम में नहीं उतार सकता तू। गुरुवर की शराफत तो देख आज तक उन्होंने कभी किसी शिश्शी से गुरु दच्छडा नी मागी। किसी ने दीत उन्होंने घ्रण करने से इंकार कर दिया। और आज तेरे को गुरुवर ने कुछ कहा तो तूने मानने से इंकार कर दिया। दाल बाके ला लटोर बंदरों में जगड़ा फड़ फड़ा रहा था हम थारों से एको बाज जरूर पूचो दालू बाबा ने उसे देखा पूच भवर सिंग दालू बाबा के चेरे बस जहरीली मुस्कान थी यो कुंडों में लकडियों को लगा कर अपनों चिता सजायों का दा बाबा ने कठोर सर में का ऐसी भ्यानक बाते क्यों करता है दालू स्वानलाल गहरी सांस लेकर क्या उठा हमने तेरा क्या बिगाड़ा है कुछ नहीं बिगाड़ा गुल्चन दालू बाबा पहले जैसे सर में क्या उठा लेकिन बिगाड़ बहुत कुछ सकते हो अगर अभी मुझे देवा और मिन्नों की मौत की खबर मिल जाए तो मनुष्ठान करके हाकिम को नहीं बुलाओंगा लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ऐसा संबभ हो पाएगा क्योंकि वे तिलिस्मी जहर की हत्या कर सकते है तो इस पस पूर करता हूँ तब तक तुम इन शे काटोरों में इन शे मनुष्य का लहू भरो जी कहने के साथ ही केसर सिंग ने सामान ने साइस के शे काटोरे उठाय उनकी तरफ बढ़ गया और आक्षस इबतम मारा लहू पियो का वास्तर में कुट्ते हो तुम लोग जगमान सक्स्वर में क्या उठा मेरे में तो पहले ही खून कम है सौन लाल ने हरवड़ा कर गा फिर पारसनात को देखा भाई पारसनात मेरे बदले तू का टोरा लहू दे दे उधार रा कभी ना कभी तो वापिस करी दूँगा जवाब में पारसनात मुस्क्रा कर रह गया ये खून निकालेगा कर्मपाल सिंग घबरा उठा तभी महाजन ने जोरों से ठाका लगाया दालू महाजन हसी रोकते हुए क्या उठा मेरा खून लेगा तू ले पिंजरा अटा मेरा लहू तो थू बाद में देखेगा पहले हर जगे तेरा लहू भिकराओगा केसर सिंग ठिटका पिंजरे में बन महाजन पर निगाँ मारकर दालू बाबा को देखा दालू बाबा की निगाँ भी उस तरह वुट चुकी थी केसरे तुम दूसरों का लहू लो निल सिंग का लहू मैं निकालूंगा दालू बाबा ने कहा महाजन कड़वे ढंग में हस पड़ा केसर सिंग पहले जगमोहन के पास पहुचा जिसके हाथ पाओ बदे पड़ेते और वो बेवस सा जमीन पर पड़ा था केसर सिंग ने पीट पेचे उसके बंदे हाथों की एक उंगली पर हाथ रखा और होटो ही होटों में मंत्र बुदबुदाने लगा देखते ही देखते हैं उंगली से बूंद बूंद करके खून बहने लगा नीचे गिरती खून की बूंदों के नीचे केसर सिंक ने कटोरा रखा और जगमन से बोला जगू ऐसे ही रहना तुमारे आथ की उंगली से खून निकलगा कटोरे में पढ़ रहा है अगर तुम हिले तो खून बेकार में बाएगा एक कटोरा भी तो तुमारे खून का अहराल में ले नहीं है दुबारा भरना पड़ेगा इससे तुमारे ही शरी में लहू की कमी होगी तुमारे ही शरी को नुक्सान होगा अभी से तुमारा क्या मतलब? सुआनलाल जल्दी से क्या होटा? कि दोबारा फिर फिर खून लोगे हाँ, अब जो खून भरा जा रहा है वो तो अनुष्ठान के काम आएगा हाकिम के आने पर उसे खून पिलाने के लिए पुना खून निकालना पड़ेगा और जिसका खून उसे सबसे आधा सौधिश लगेगा वो इस मनुष्य के शरी का सारा लहू निकाल कर पिएगा और शरी को भून कर खाएगा राम राम इतना गंदा है वो आकिम सौनलाल के उठा चिंता की कोई बात नहीं, मेरा खून उसे सौध नहीं लगेगा क्योंकि मेरे लहू में तो नशे वाली गोली का सौध भरा है केसर सिंग खामोशी से उनका लहू निकालने में व्यस्तरा कुंड में लकडिया लगाने के बाद दालू बाबा अगर बत्ती धूप जलाकर अवन कुंड के आसपास विदिन उसार लगाने लगा अभी उन्हें सुलगाया नहीं गया था उसके बाद बहुत बड़े पीतल के थाल जिसमा नुष्ठान की सूखी सामगरी भड़ी पड़ी थी उसे कुंड के पास खीच लिया लोभान को कुंड में पड़ी लकडियों के उपर रख दिया तब तक केसर सिंग लहू के भरे कटोरे लाल आकर कुंड के पास रखने लगा दालू बाबा नील सिंग का लहू कटोरे में भरना बाकी है केसर सिंग ने कहा कटोरा नील सिंग के पिंजरे से चार फीट दूर रखो दालू बाबा के आदेश पर केसर सिंग ने खाली कटोरा पिंजरे से चार फिट दूर रग दिया दालू बाबा ने महाजन को देखा फिर आखे बंद करके धीमे सर में मंत्र बोलने लगा करीब आदा मिनट यही आलम रहा फिर बंद आखों से ही दालू बाबा ने उंगली महाजन की तरफ उठा दी उसी पल पिंजरे के पास पड़ा कटोरा लहू से भरा नजर आने लगा महाजन को एक एक अपने शरी में कमजोरी सी महसूस हुई कटोरा लेया केसरे केसर सिंग ने महाजन के लहू से भरा कटोरा लगर बाकी के कटोरों के पास रख दिया दालू बाबा ने सारे प्रवंद पर निगाँ मारी सेवक को बला लाओ केसर सिंग से रहला कर बाहर निकल गया सबकी निगाँ दालू बाबा की एरकोतों पर थी माजन खूनी निगाउं से दालू बाबा को देख रहा था पांच मिनट में केसर सिंग सेवक के साथ लोटा केसर सिंग और सेवक ने कमर पर सफेद धोती लपिट रखी थी दोनों के माते पर तेलग और गले में मालाय मौजूद थी दालू बाबा चौकी पर बैठा और दोनों को देख का शान सर में बोला तुम दोनों भी बैठ जाओ केसर तू यहाँ और तू यहाँ दोनों दालू बाबा की बताई जगे पर बैठ गए तुम दोनों इस अनुस्ठान के काईदे नियम जान लो और उसके मुताबिक अनुस्टान की करिया में सायक बनना है डालू बाबा का सर सभाविक था जरासी भी गलती अनुस्टान को खराब कर देगी ऐसा नहीं होगा डालू बाबा केसर सिंग ने विश्वास वरे सर में कहा पास बैठे सेवक ने भी सहमती में सेरे लाया इस अनुस्टान मश्यूत गी के बारा पीपों का ही इस्तमाल होगा इसलिए घी को कुंड में इस पकार डालना है कि ये पीपे तीसरे दिन अंतिम समय में समाब थो सेवक तुम घी डालने के लिए लकडी का वो चमच उठा लो सेवक ना फारां चमच उठा दिया घी का खोला कनस्तर पासी पड़ा था वो चमच दो फीट लंबा था और आगे थोड़ी सी गहराई थी जिसके उदारा घी कुंड में डाला जा सके केसरे तुमारे पास कबूतर का पंक पड़ा है जब मैं बाया हाथ उपर उठाऊं तो पंक को लहू के कटोरे में गीला करके कुंड में चीटे डालने है याद रहे ये 6 कटोरे लहू के हैं एक कटोरे से शुरू होकर 6 कटोरे तक जाना है उसके बाद पुना पहले कटोरे से शुरू करना होगा समझ गया दालू बावा और जब दायां हाथ उपर करके उठाओं तो तुम दोनों ने एक साथ सामगरी और घी कुंड में जलती आग में डालना है यह अनुष्टान तीन दिन तक चलेगा और इस बीच खाना या पानी घ्रण नहीं करना है किसी भी काम के लिए यहां से नहीं उठना है यानि कि हाकिम के प्रकट होने के बाद ही यहां से उठना है दालू बावा ने दौनों को देखा केसर सिंग और सहमगन है सहमती में सेरे लाया अनुष्ठान के दोरान ये कैदी मनुष कुछ कहकर या कैसी भी हरकत करके अनुष्ठान में विग्न डालने की चेश्टा कर सकते हैं परंतु हमें इनकी बातों हरकतों की तरफ जरा भी ध्यान नहीं देना है दालू बावा गंबीर था दोनों न पुना से रिलाया तालू बावा ने अपने सामने पड़ी किताब को देखा हाकिम के बुलाने की युक्ति इस किताब में दर्जे परंतु वो युक्ति किस प्रश्ट पर दर्जे इस बास से में अन्जान यही वज़े कि यह किताब मुझे शुरू से अंतक पूरी पढ़नी होगी किताब के सारे श्लोक और मंत्र मुझे दोहराने पढ़ेंगे किताब के अंतिम प्रश्ट पर आने में तीन दिन का समय लगेगा और अंतिम प्रश्ट समापत होते ही हाकिम क्याने की प्रक्रिया शुरू हो जाईगी जिससे किसी को भी घबरानी के अवश्यक्ता नहीं वो सारी सामाने प्रतिक्रिया होगी हाकिम क्याने की जी, केसर सिंग ने सेरे लाया, अनुस्थान के पंचाथ हाकिम अवश्य प्रकाट होगा? अवश्य, दालू बाबा विश्वास वरे सर्म मुस्कुराया, شक की कोई शंका नी केसर सिंग ने कुछ नी का, तो अब हम अनुस्थान शुरू कर रहे हैं कहने के साथ ही दालू बावा चौकी से उठा और कुंडी के पास पहुचकर केसर सिंग से कहा लकणियों पर लहू के चीटे डालू केसर सिंग नए पंक उटा कर कतार में रखे लगू के पैलु में से पहले पैले में पंक को डुबोया और फिर उसके छीटे कुंड में मौजू लकडियों पर डाले सामग्री केसर सिंग ने सामग्री भी डाल दी गी सेवक ने फॉरन लकडी का चम्मच का नस्तर में डाल कर घी से भरा और लकडियों पर डाल दिया दालू बाबा ने हवन कुंड को दौनों हाथ जोड़े फिर होटोई होटो में मंदर बुद्बुदाने लगा देखते हवन कुंड के किनारे पर लगी धूप अगर बत्तिया सुलग उटी वातावण की सुगंद से बार उठा तबी दालू बाबा ने हवन कुंड में मौजूद लकडियों के तरफ उंगली की वो आख से भवक उठी जिसकी वज़े से वातावण में सामगरी और लोबान निकाल कर उचे उचे सर में उसमें लिखे अक्षरों, मंत्रों और श्लोकों को उच्यारण करने लगा जब भी उसका दाया या बाया हाथ उठता तो उसी के मुताबिक केसर सिंग और सेवक हवन कुंड में घी, सामगरी और लहू की बूने डालने के कारे को अंजाम दे दे थे, हाकिम को बुलाने के लिए अनुस्टान आरंब हो चुका था, वे सारे कैदी बने सजीव अनुस्टान को देखे रहे थे, जबकि महाजंग के दाथ बिचे हुए थे, चैरा क्रोस से सुलग रहा था और आखों में प्याकुलता भरी पड़ी थी, दालु बाबा के उच मोना चौदरी के कंदे पर बैटी हुई थी, दौनों के कदम तेजी से उट रहे थे, हम जा किस तरấp रहे हैं, देवराँ चाण ने पूचा, तिलिस्में से बाहर, मौना चौदरी ना का, ये रास्ता सीधा तिलिस्में से बाहर जाता है, मौना चौदरी मुस्करा दी, नही कोई भी रास्ता सीधा तिलिस्में से बाहर नहीं जाता जो भी एक बार तिलिस्में आ जाता है वो जिन्दा बाहर तब ही जा सकता है जब उसे तिलिस्में के रास्तों का पूरा ग्यान हो मोना चौधरी नहीं मुस्करा कर का अगर कोई रास्ता तिलिस्म से बाहर जाने का भी बना हो तो फिर तिलिस्म बनाने का क्या फाइदा देवराज चान ने होट सिकोड़ कर सेर इलाया ये सारा तिलिस्म तुम ने बनाया था देवराज चान ने पूचा हाँ, क्यों? दुष्मनों की जान लेने से बैतर और अना तलिसमी कैद में भेजना मुझे अच्छा लगता था इसलिए मैंने तलिसमी करने मनाल किया था मुना चौदी ने का मैं भी तो तुम्हारा दुष्मन था फिर तुम ने मुझे तलिसमे क्यों नहीं भेजा देवराद चान नों से देखा दुश्मन दुश्मन में फर्क होता है मैं तुम्हें तिलिस्मन ना भेज़कर अपने हाथों से खत्म करना चाहती थी अगर तुम्हें तिलिस्मन फसा देती तो शायद मुझे ही तुम्हें तिलिस्मन से मुक्त करना पड़ता मोना चौधी ने गहरी सांस ली ऐसा करने के लिए मुझे बापी और बेला मजबूर कर सकते थे देवराद चौन खामोश रहा और फिर तुमने कई बार ऐसे काम किये कि मुझे लगा तुम मेरी ताकत को ललकार रहे हो ऐसे में नगरी वालों को भी दिखाना था कि नगरी की तेवी में किसी की सिवारिश पर नहीं बलकि अपने बलबूते पर बनी नगरी के हरे इंसान से ठकरानी की और उसे हरानी के हिमत रखती हूं मैं देवराद चौन ने मोना चौत्वी को देखा रुस्तार और भागता हुआ आ रहा था देवराद चौन भाई देवराद चौन आपोन यहाँ पे तेरे कोई ढून ढून रहे ला था कितने दिन ओला बटकते हुए अपन तो सोचे लागी यहीं पर बटक्के मरेला पर तुम मेला बाप रुस्तार और खुशी से चीकता पास आता जा रहा था देवराद चौन और मोना चौदी के निगाएं मिली लगता है यह दलू बाबा की कोई चाल है देवराद चौन के होट सुकड़े परवा नहीं मोना चौदी कड़वे सर में क्या उटी अब उसकी कोई चाल मेरे सामने नहीं चल सकती क्योंकि यह चाले तो अब मेरे सामने बच्चों का खेल है रुस्तार राव अभी दस कदम दूर था कि मोना चौदी चीक कर बोली महीं रुक जाओ रुस्तार राव फॉरं ठिटका हैरानी से उसने मोना चौदी को देखा फिर देवराज चान को यह अपन क्या देखे ला रुस्तार राव के सर में अजीव से भाव थे पूरव और पश्चिम का मेल हो इला इदर तो देवा और मिन्नो सास्ता है तो इला विश्वास नहीं आने का कौन हो तुम देवराज चान की आवाज में कटवरता दी क्या बोला बाप अपन रुस्तार राव हो इला रुस्तार राव उलजन बरे सर्वे बोला तुम अपन को नहीं पैचान ने लाग्या देवराज चान तुम क्या पैचान है तेरी की तू रुस्ता राओ है देवराचान उसे घूर रहा था रुस्ता राओ के चेले पार अजीव से भाव हो गरे तेरा दिमाग तो नहीं फिरेला देवराचान रुस्ता राओ ने देवराचान और मोना चौदी को भी देखा मैंने पूछाए कि अगर तू रुस्ता राओ तो अपनी पैचान बता देवराचान पुरा बोला अपनी जरूर तेरे को पैचान बताया बाप रुस्ता राओ ने तीके सर्मे का पर अपन को तेरे बेशाक होईला कि तू देवराचान नहीं होईला तू देवराचान होईला तो अपनी पैचान दिखाएला कि तू देवराचान होईला देवराचान होड बीचकर रहे गया तब ही मोना चादरी क्या उठी अपनी जान बजाना चाता है तो भाग जाए यहां से तु अप उनको भागने के वास्ते बोईला मोना चौतरी जालिम छोकरे की आवाद में सक्ती जलक उटी तेरे को नहीं मालूम रुस्तराओ को तापर साब ना पीट दिखा कर भागने के बारे में नहीं बताया ला देवराद चान की आँके से उखड़ी मोना चौतरी का चैरा कठोर होने लगा आँके सुलक उठी मैं जानती हूँ तेरे को दालू ना रुस्तराओ के चैरे में हमारे पास हमारी जान लेने बेजाए हमारे समझाने पर भी तु बाज नहीं आ रहा तो ले अपनी करनी का फल दांत भीचकर कहने के साथ ही मोना चौतरी न अपनी उखली रुस्तराओ की तरफ की और होटे ही उटो में कुछ बुद्विदाने लगी देवरा चौन होट भीचे बारी-बारी दोनों को देख रहा था रुस्तराओ सिर सिपाओ तो गुलजन में डूबा मोना चौतरी और देवरा चौन को देख रहा था तबी मोना चौतरी के उंगली से किरन से निकली और तेजी से रुस्तराओ की तरफ बढ़ी किरन की चमक देवरा चौन और रुस्तराओ ने इस पश्च देखी रुस्ताराओ समझ नहीं पाए कि क्या करें तब ही वह उकेराण उसे चूकर वापिस मोना चौधी के उंगली में आकर गुम्मो गई मोना चौधी के चेरे पार एजी से भाव उगरे हाथ नीचे कर लिया फिर पास कड़े देवराद चान को देखा जो उसे ही देख रहा था ये दालू की कोई तिलिस्मी चाल नहीं बलकि असली रुस्ताराओ है मोना चौधी नहीं का ये बाद तुमने कैसे जानी देवराद चौधी के ओटों से निकला अगर रुस्ताराओ का आना तिलिस्मी का खेल होता मुझे दोखा हो सकता है मोना चौधी मुस्कराई लेकिन मिन्नो को नहीं जो तिलिस्मी के हर बात के कड़ कड़ से वाकिफ है मिन्नो के सामने किसी की तिलिस्मी चाल सबल नहीं हो सकती देवराद चौधी ने रुस्ताराओ को देखा देवराचान की एक टक निगा उस पर थी बाप क्यों अपन का दिमाग खराब कर रहे ला है रुस्तन रावने आखे से गोड़ी ठीक है देवराचान उसी लहजे में बोला मेरे सवाल का जवाब दो जब हम तिलिसमी नगरी की तरफ बढ़ रहे थे तो तब तुम नदी में आते हुए कहां कायब हो गए थे क्या बोला बाप तुमारा खोपड़ी ही लेला है क्या रुस्तना होटो किसे हो रुस्तना के होटो से निकला अपन नदी में कहां कायब होला अपन तो पत्थर के घोड़े पर बैठेला तो घोड़ा हवा में आसमान में पहुचेला था जानने के लिए अपने अनिल मुहान का पूर प्रकाशित पन्यास जीत का ताज तब मैंने तुमारी टांग पकड़ी तो तुम घोड़े से नीचे के नहीं उत्रे अपनको पूरा विश्वास होए लागी तुमारी खोपड़ी फिरेला है रुस्तर राओ ने अजीब से सर में का क्यों अपनकी टांग तुमने किदर पकड़ेला था घोड़ा था अपनको लेकर फॉरान हवा में पहुचेला देवराचान मुस्कराया माना कि तुम रुस्तर राओ असली हो देवराचान बोला बाप रुस्तर राओ आगे बढ़ा तुम अपन पर शक्क्यों करेला कि अपन रुस्तर राओ नहीं नगरी और तिलिस्मे का इस वक्ट दालूग नाम का वेक्ति मालिक बना हुआ है वो हमसे डर रहा है इसलिए कई तरह की कुछकर करके मेरी और मोना चादरी की जान लेना चाहता है देवराचान ना समझाने वाले सर्मे का एक बाड़ तो अपने तिलिस्मे के दंपर जगमोन के चेहरे वाले वेक्ति का हमारे सामने कर दिया कि वो हम दोनों की जान ले सके इसलिए तुमारे बारे में सावधानी बढ़ती गई समझेला बाब कोपड़ी में पूरी बात गुसेला रुस्तान आना क्याकर मोना चादरी को देखा दोनों की आखे में नी मोना चौदरी मुस्कराई तो वो देवराज चान से बोला तुम दोनों साथ कैसे होई ला उसकी बात का जवाब ना देखा देवराज चान ना पूछा तुम तलिस में कैसे आ गए बाबा उनको इधर पचाएला रुस्ताना मुस्कराया फकीर बाबा देवराज चान के ओटों से निकला हाँ बाब असल बात ये होई ला कि आप उनको पहले जण्म का पूरी तरह याद आएला आप उन अपनी लाडों से भी मिला रुस्तारा का चहरा खुशी से भर उठा था बाबा जानेला कि तुम दोनों इदा तिलिस में होई ला बाबा बोई ला कि तुम दोनों को पहले के जण्म की बात याद करायेला इसी वास्ते बाबा ने अप उनको तिलिस में बेजेला तुम दोनों जगडेला नहीं वो पहले जनम की लड़ाई तो कालू रामा दालू कराएला चालबाजी से बाबा भी तब गड़बड करेएला पर अब उसका दिमाग ठीक होएला वो मानेला कि उससे गलती होएला अपड़ तुम दोनों को बताएला कि पहले जनम में क्या होएला काई को तुम दोनों एक दूसरे को खून के प्यासे होएला और कहते कहते रुस्तरा ठिटका देवराज चानम मोना चौतरी के चैरों पर अजीव सी मुस्कान भिखर गई थी क्या बात होएला वाप उनके मुस्कान पर रुस्तरा नाव उल्जन में पड़ा तुमारा चैरा देखकर लग रहा है कि कई तुनों से तलिस्त में भूके प्यासे बठक रहा हो देवराज चानम मुस्कुराया ठीक बोईला वाप पड़ी यहां पर कोई इंतिजाम नहीं होएला खाने के वास्ते मैं अभी इंतिजाम कर देती हूँ मोना चौदरी भी मुस्कराई और अगले ही पल उसने आखे बंद करके होटो होटो में कुछ बुदबुदाया तो एक आए की सामने टेबिल और उस पर पड़ा गर्म खाना नजार आने लगा पास में तीन कुरसियां मौजूद थी खाने की मैक उनकी सासों से टकराई मोना चौदरी ना आखे खोल ली रुस्तर राठ ठगा सा रहे गया उसकी नेगा टेबिल कुड़सी और खाने पर फिरने लगी चहरे पर पचासों तरह के भाव गुडमण हो रहे थे फिर उसकी नेगा मोना चौदरी पर जाटी की और पहली बार उसे एसास हुआ मोना चौदरी के कंदे पर मौजूद काली बिल्ली का तुम मिन्नो होईला रुस्तर आ के होटों से निकला ये काली बिल्ली तुम मिन्नो की होईला अब मातो पास बैटी नहीं जो तेरे को दुबारा गर्म करके खिलाए रुस्तारा मूँ फाड़े देवराचान को देखने लगा देवा रुस्तारा के होटों से हक्का बक्का सौर निकला हाँ तरे वेडी मैं देवा ही हूँ देवराचान के मुस्कान में गंबीरता आ गई याद है तुने पहले चनमे मेरी जान कालूराम से बचाई थी तब कालूराम मेरे को बेवस करके मेरी जान लेने जा रहा था और तब तेरे ब्या के फेरे हो रहे थे ये खबर मिलते ही तु वहाँ आ पहुचा और तुने कालूराम को जाने कैसे खत्म कर दिया वो गुल्चंद अपने को खबर देला कि कालूराम देवा को मारने जा रहे ला तब अपन ब्या के फिर छोड़ कर भागा रुस्तर आ के होड़ से बरबसी निकला दोनों कई पलो था एक दूसरे को देखते रहे फिर रुस्तर आ तेजी से आगे बढ़ा देवराज ने बाहे फिला दी दोनों गले लग गए तेरे को सब याद आयला हो देवा सब याद आयला रुस्तर आ के सवर में कमपन था और मोना चौदी को खत्म कर सके हाँ तरेवेडी सब याद आ गया मैं तो सबसे मिल चुका हूँ मा बापू ताउ ताई चाचा चाची किष्णा और संध्या से सबसे मिल चुका हूँ देवराज चान ने घहरी सांस ली रुस्तर आ अलग होते हूँ बोला वो सब अभी भी होई ला हाँ दालूना नगरी का समय चक्र रोक रखा है वो सब वैसे ही हैं जैसा हम उन्हें छोड़ कर गएते मेरे बारे में पूछे ला वो सब तर्वेडी का हल पूछे लगा के रुस्तर आ के आखों में आसू नजर आने लगे देवराज चान के पूर जनके परिवार वालों के बारे में जाननी के लिए पड़े अनिल मोहन का पूर प्रकाशित उपन्यास ताच के दाविदार नहीं तर्वेणी बहुत कम समय को गुजार पाया उनके साथ कोई बात करने का पूरा वक्ती नहीं मिला शाम से लेकर आधी रात तक चन घंटें उनके पास रह पाया मालूम है वो लोग किदर को होईला मालूम हो जाएगा मोना चौदरी क्या उटी मैं रास्ते में आने वाले हर तिलिस्मों को खत्म करती जाओंगी देवा के परिवार वाले बस्ती वाले जहां भी योगे मिल जाएंगे रुस्तर नहीं ने मुस्करा कर मोना चौदरी को देखा मुझे खुशी होईला कि तुम दोनों को पूर्जरण की सब बाते याद आयला रुस्तर नहीं के होटो पर मुस्कान बिखरी पड़ी थी और इससे भी ज्यादा खुशी ये होईला कि वो पूरानी दुश्मनी तुम दोनों भुएला मुझे जिस मुद्धे पर दुश्मनी की बुनियाद पड़ी थी वो मुद्धा इतना हैं नहीं कि याद आने पर उस मुद्धे को फिर्जो उठाया जाए उस वाद दुश्मनी का मुद्धा शाय ठीक रहा हो परन्तु आज लगता है कि वो सब बाते बिवानी थी उसमें जगड़े जैसी कोई वज़े पैदा नहीं होनी चाहिए थी मिन्नो वो जगड़ा तेरी जित की वज़े से होईला की तु देवा से बया रहने दे तर्वेनी मोना चौद्धी ने गंबीर सर्में का बीती बाते मात उखाण मेरी गलती होते हुए भी मैं खुद को शायद गलत नहीं मानती क्योंकि दालू और पेशी राम की बाते मेरे सिर पर चड़कर बोल रही थी कुछ मेरी आदत गुस्से वाली थी तो कुछ मैं दूसरों के भड़कावे में आ गई और फिर वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था मैं सब वो बाते याद नहीं करना चाहती मोना चौदरी रुस्तरमा सिर लाकर क्या उठा अतीत की पड़चाईयों कभी भी पीछा नहीं चोड़ेला तुम जिदर को भी भागेला पड़चाईयों तुमारे साथ होएला तुमारे ही कहने पर कालूराम देवा की जान लेने जाएला था अपनी हेकडी के वास्ते तुमने कालूराम को देवा की जान तुर्वेणी देवराज चान ने टोका रुस्ताराम ने देवराज चान को देगा पहले जन्द में हुए हाथ्सों की परवा मुझे नहीं है तो तुम्हें भी इन बातों को छोड़ देना चाहिए आप उनके दर बात पकड़ेला योही बात कियेला था देवा आओ खाना खाले तीनों कुर्सी पर बैड़ गाए और खाना खाने लगे आप उनको बहुत खुशी होएला कि तुम दोनों को सब याद आएला और दोस्ती बने ला दोनों में पेशी राम ने आप उनको इसी वास्ते तिलिस में बेजे ला कि दोनों को पूश जणा की बाते याद कराएला और दोस्ती कराएला परन्तु वो बात तो पहले ही फिट होएला रुस्तर आम उसकरा कर बोला खाने के दरान कुछ ऐसी बात होती रही उसके बाद रुस्तर आप बोला अब तुम लोग क्या करे लाओ देवराचान नों मोना चौदरी की निगाह मिली हाकिम की याद है देवराचान बोला बरोबर याद है बाप उसको अपुन ने देखे ला नहीं बाद में पैदा होएला था पड़ ये मालूम होएला कि हाकिम गुरुवर का बेटा होएला गुरुवर नो उसे विद्धान बनाएला देवताओं का आशिरवाद दिलाया हाकिम को गुरुवर ने कि वो लोगों की सेवा करेला पड़ वो बिगडेला बहुत बुरा बनेला वो पड़ बात क्या हो गया अपनी ताकत से बरी बुराईयों के साथ आगे मा ग्यादवाद पर चला गया था पोई नहीं जानता कि वो कहां रहरा और क्या करता है परन्तों ये जाहर है कि वो जहां भी है वहां भी बुरे काम करके लोगों को दुखी कर रहा होगा दालू ना कभी उसका भला किया था इसलिए हाकिम ना मुसीवत के वक्स से मुसीवत के वक्स से बुलाने की तरकीब बता दी थी और हमें मालूम हुआ कि दालू अब हाकिम को बुलाने के लिए विदियुनसार अनुस्ठान कर रहा है कि हाकिम मुझे और मोना चौदी को खत्म कर सके इसमें तीन पन्ने कम थे जिस वज़े से मुझे इसकी दूसरी कौपी को पढ़ना पढ़ा लेकिन आप लोग सोच रहोगे इतनी साफ कौपी को मैं क्यों नहीं पढ़ रहा हूँ और ओरिजनल कौपी को पढ़ रहा हूँ क्योंकि उसमें बहुत जादा मिस्टेक्स हैं सेंटेंसिस गलत हैं इसलिए मैं ओरिजनल कौपी को ही रीड कर रहा हूँ दालू डरेला मिन्नो और तुमारे से रस्तराओ का चैरा गुस्से से भर उठा खासतोर से मिन्नो से क्योंकि वो सब जाने ला कि मिन्नो के साथ उसने क्या कड़बर करे रा मोना चाधरी का चैरा भी धदाक उटा देवा के साथ मेरी आखरी लड़ाई में मैंने इसे खत्म कर दिया था और तब मैं भी मल्लासर वस्ता में पढ़ी थी मेरा उपचार होता तो मैं ठीक हो जाती लेकिन दालू का जारा खेल तो मेरी जान खत्म करना ही था वो मुझे जिंदा कैसे रहने देता मेरे जिसमे से जान निकालने में सिर्फ एक आखरी वार की जरूट थी जिसे देवा तो नहीं कर सका लेकिन वो वार दालू ने दोके से कर दिया ओ, रुस्ताराओ के ओटों से निकला और भी बाते हैं जिससे दालू डर रहा है मैंने उसे रखवाले के तौर पर तिलिस्म सौपा था परंतो वो बापू और बेला के साथ शटेंद करके नगरी का भी मालिक बन गया तिलिस्मी ताज अपने कबजे में करके नगरी के समय चक्र को रोग दिया अभी भी वो बापू और बेला की जान के पीछे है ऐसी और भी पचासो बाते हैं जिसकी वज़े से वो मेरे से डर रहा है कि अगर मुझे पूर्च जनम याद आ गया तो वो कहीं का नहीं रहेगा इसी वज़े कि कारण वो हाकिम को बुला कर मुझे खत्म करना चाता है देवा से भी उसे डर है कि उसे भी अगर पूर्च जनम की बाते याद आगी और मालूम हो गया उस जगड़े में दालू बाबा का हाथ था उसने ही छगड़ा करवाय था और इसके परिवार और बस्ती वालों को समझ चक्र में बांध रखा है तो देवा भी उसे नहीं छोड़ेगा इसलिए दालू हम दोनों का हराल में खत्म करवाना चाहता है तीनों के चेरों पर गंबीरता और गुस्सा उबरा पड़ाता ये बात तो हाकिम को डराय लई पड़ ये तो सब तुम लोगों को कौन बताय ला बाप मेरे बापू ने बेला ने मौना चाहदी ने सक्सवर में का बापू के प्रत्न सही हमें पहले की जन्म याद आईए और अब बेला और बापू तुम्हारा किदर हो इला अभी तुम उनसे नहीं मिल सकते रुस्तार रास से हिला कर रह गया तो अब किदर का प्रोग्राम हो इला रुस्तार राण ने दोनों को देखा रुस्तार राण देवराज चाहन अगंबीर सर में का गुरुवर के समझाने पर भी हाकिम ने पिता की बात नहीं मानी क्योंकि अमरत प्रहासिल कर चुका हाकिम तो जैसे सबका हाकिम मन चुका था लेकिन शायद हाकिम ने अपने पिता यानि कि गुरुवर की शक्तियों को ठीक तरह से समझा नहीं था हाकिम जब गुप्त आवास पर अपनी मनमानी करने चला गया तो गुरुवर ने एक किताब लिखी जिसमें अमरत प्राप्त आपकिम को कत्म करने की तरकीक का जिक्र था और वो किताब तब की नगरी की देवी को ये कहकर सौब्दी कि अगर हाकिम नगरी पर जुर्म ढ़ाए तो इस किताब में उसे समाप्त करने का उपाय दर जै परंतु हाकिम ने कभी भी इस नगरी पर जुल्म नहीं किया कभी आया तो थोड़ा बहुत करके फोरण चला गया क्योंकि उस किताब को उसे भी पता था ऐसे में वो किताब स्वरक्षे रखी उसके हवाले कर दी जाती जो कुल देवी चुनी जाती रुस्तारा ने सेरे लाया और जब मोना चौदी कुल देवी बनी तो वो किताब इसके कबजे में आ गई उसके बाद नगरी के जगड़े इस कदर बढ़ गए कि वो किताब महल में उसी गुपते जग़े पर रही और सब कुस तबहा हो गया तो अब किताब का रगडेला किदर से आ गया अब तुम दोनों महल में जाकर उस किताब को लाएला जिसमें हाकिम को मारने का तरीका दर जोहिला हाँ रुस्तारा ने मोना चौधरी को देखा तो मैं मालूम होईला कि वो किताब महल में किदर पढ़ेला होईला रुस्तारा ने पूछा नहीं ये नहीं मालूम मोना चौधरी ने सोच बरे ज़र में कहा तो मेरे बशाय उस तुलिस्म को काटकर वो उस किताब तक पहुंच सकता है मौना चौधि के चहरे पर गंबीरता थी मतलग भी 50-50 चांस उयला उस किताब का मिलने का मौना चौधि के दाथ बिज गए उस किताब का मिलना बहुत जरूरी है रस्ताराओ मोना चौदी का तरनाक सवर में क्या उटी क्योंकि उसके तब कि बिना हम हाकिम का मुकाबला नहीं कर सकते और एक बार फिर दालू अपने इरादे में कामियाब हो जाएगा और मैं उसकी चालों में आकर जान नहीं का मना चाहती दो पलों के लिए वाँ खामोशी चीश आ गई देवराद चाहन नहीं के चैरों पर निगा हमारी हमें यहीं सोचकर महल की तरफ बढ़ना है कि वो किताब वहीं होगी तब हम आसानी से और जल्दी रस्ता तैकर सकते हैं महल में क्या होगा किताब वहाँ है या नहीं ये बात की बात है मौना चाहती के निगा देवराद चाहन पर जाटी की तुम दालू की कमीनगी नहीं जानते उसकी कमीनगी का एसाज मुझे आब हो रहा है मौना चाहती एक एक शब चबाकर कड़वे तीके सवर में क्या उटी मेरी मौत के पश्चाद नगरी को अपने कबजे में लेने के पश्चाद यकीनन उसने उस किताब की तलाश की होगी जिसमें हाकिम की मौत का ठंक दढ़ जै हो सकता है दालू ने वो किताब तलाश कर ली हो या फिक किताब पहुशने में सफल ना हो सका हो कुछ भी हो सकता है देवराचान उट खड़ा हुआ दौनों ने उसे देखा हमें तुरंत यहां से चल देना चाहिए देवराचान ने का अगर वो किताब महल में नहीं है तो हाकिम से निबटने का कोई और तरीका सोचना पड़ेगा मोना चौदी और रुस्तरा फारण उठ खड़े हुए वो अपने बाकी साथी कितर को हिला कोई मेला का रुस्तरा रान न दोनों को देखा नई देवराचान के ओट बिस्ते चले गए तब ही मोना चौदी की निगा काली बिल्ली की तरफ उठी बिल्ली चमकदा निगाओं से उसे ही देख रही थी मोना चौदी के चेरे पर सोच के भाव उगरे क्या हो इला रुस्तरा रान न भूचा मोना चौदी से रहे लाकर क्या उटी अभी हमें कई तरह के खत्रों से निकलना है अजीव अजीव रास्तों को पार करना है और बिल्ली के साथ की हमें जरुरत नहीं यूई इसकी चान खत्रे में डालना ठीक नहीं तो इसे बापू यानि मुदरानात के पास ही बेज़ देना ठीक रहेगा रुस्तरा रान बिल्ली को देखा मोना चौदी के होट बिल्ली को देखते हुए हिलने लगे मंत्र के पूर्ण होता ही होट थमे तो बिल्ली के होटों से म्याओ की आवाज निकली और रुछल का वो मोना चौदी के कंदे परा बैटी मोना चौदी ने उस पर हाथ फेरा तो वो पूरा म्याओ की पुकार में निकालकर नीचे कूदी और देखते ही देखते तेजी से एकतर दोड़ती हुए निगाओं से ओजल होती चली गई ये किदर को गेला मैंने इसे बापू के पास भेज दिया है मोना चौदी ने से रहला कर का चल बाप अब आगे बढ़ेला और फिर वे तीनों पुना तेजी से आगे बढ़ने लगी कितने दिन जम तिलिसमा बठा करें शुप सिंग कीरतलाल बोला लेकिन हमें देवी कहीं भी नहीं मिली क्या मालूम देवी तिलिसमें से निकल गई हो परताप सिंग क्या होटा देवी तिलिसमें से नहीं निकल सकती शुप सिंग ने दड़ता बरे स्वर में का क्यों? क्योंकि देवी को अपने पूर्जण के बारे में कुछ भी याद नहीं ऐसे में उसे अपना ही बनाया तिलिस्मे कैसे याद होगा? वो यकिनां तिलिस्मे कहीं भटक रही है शुप सिंग की आवाज में विश्वास था मोना चौधी के तलाश में तिलिस्मे से आयोंने पांस दिन हो चुके थे परंतु लाग ढूनने पर भी हो मोना चौधी को नहीं ढून सके थे शुप सिंग के बारे में जाननी के लिए पड़े है अनिल मौन का उपन्यास ताच के दाविदार जो भी हो हम देवी को डूने पिन तलिस्मे से बार नहीं जाएंगे शुप सिंग फक्के सवर में क्या उटा हम तो देवी को देड़ सो बरस के बाद पुर्णा देखेंगे परताप सिंग ने कीरतलाल को देखा हाँ कीरतलाल ने से रहलाया देवी को देखने की मेरी बहुत इच्छा हो रही है तब ही परताब सिंग की निगा हरी सिंग पर पड़ी जो काफी दूर था और तेजी से एक तरफ बढ़ा जा रहा था जैसे कहीं पहुचनी के उसे जल्दी हो वो देखो परताब सिंग के ओटों से निकला दौनों ने उधर देखा ये तो हरी सिंग है दालू बाबा का खास आत्मी शुप सिंग के चेरे पर सोच के भाव हो गरे ये यहां क्या कर रहा है कीरतलल के उठा दालू बाबा का खास आत्मी है तो किसी काम के लिए तालू बाबा नहीं हरी सिंग को तिलिस में वेजा होगा और तालू बाबा की इस वक्तिलिस में दिल्चस्पी देवी के वज़े से ही हो सकती है शुप सिंग बोला इसका मतलब हो सकता हरी सिंग जानता हो कि देवी तिलिस में है कहा प्रताप सिंग ने कहा हो नहीं सकता बलकि हरी सिंग को अवश्य मालूम होगा देवी के बारे में शुप सिंग उठता हुआ बोला आओ इसके पीछे जाकर देखते ही यह कहा जा रहा हो क्या कर रहा है परताप सिंग और केरे राल भी फॉरंग खड़े हो गए भोजन बीच में छोड़कर तीनों उस तरह बढ़ गए जिदा हरी सिंग जा रहा था तीनों इस बात की पूरी कोशिश कर रहे थे कि कोई आठ पैदा ना हो और हरी सिंग को उनके पीछे आने के बारे में मालूम ना हो पंदरा मिनट तो खामोशी से पीछा करते गुजर गए परंतु आखिरकार उनके पाउं के नीचे पेड से गिरे हुए सूके पत्तों पर पड़े तो चर्मनाट के आवाज से आगे जाता हरी सिंग साफधान होकर फॉरन पीछे पलटा तो वे तीनों उसकी निगाओं में आ गए उन्हें इस तरह पीछे आता पाकर हरी सिंग चौका तीनों ठिटके हरी सिंग नहीं हमें देख लिया है कीरतलाल क्या उठा कोई बात नहीं शुप सिंग के आवाज नों चुबन थी अब इस सीधे सीधे बात करेंगे तो तुमारा क्या ख्याल है ये बता देगा की देवी कहा है पर्ताप सिंग के माते पर बल पड़े ये तो दालू बाबा का आदमी है और दालू के लिए देवी के खिलाफ काम कर रहोगा और ये बात भी ये अवश्य जानता है कि हम देवी के खास आत्मी है और वक्त आने पर दालू बाबा के खिलाफ देवी का साथ ही देंगे तो ऐसे में ये देवी के बारे में हमें क्यों बताएगा हम मूँ खुलवाना भी तो जानते हैं शुप सिंग ने सक्सवर में का दालू बाबा के आत्मी के साथ सक्ती करोगे तो दालू बाबा छोड़ेगा नहीं कीरतलाल बोला देखते हैं कहने के साथी शुप सिंग सबसे आगे बढ़ गया कीरतलाल परताप सिंग उसके साथ चल पड़े हरी सिंग बरावर उनहीं देख रहा था परंतु वे सतर को चुका था तीनों को पास आया पाकर हरी सिंग मुस्कराया आओ शुप सिंग हरी सिंग शांसवर में क्या उठा देड़ सो बरस के बाद पुना तुम्हें देखकर खुशी हो रही है मैं भी खुश हूँ तुम्हें सामने पाकर शुप सिंग मुस्कराया बहुत किस्मत वाले हो कि देवी ने तिलिस में आकर तुम्हें बुच्छ से पुना इंसान बना कर सजा से मुक्ती दिला दी ये भी हो सकता था कि देवी की दिगा तुम पर नहीं पड़ती ठीक कहते हो हरी सिंग हरी सिंग ने परताब सिंग और कीरतलाल को देखा तो तुम दोनों फिरे खटा हो गए तिलिस में क्या कर रहो तुम लोग हरी सिंग ने पूछा यही बात में तुम से पूछना चाता हो हरी सिंग कि तुम तिलिस में क्या कर रहे हो शुप सिंग बोला मैं तो दालू बाबा के काम के खातर तिलिस में हूँ हरी सिंग ने का दालू बाबा का काम मतलब कि दालू बाबा के लिए तिलिस में भसी देवी की खबरे घटी करके दालू बाबा तक पहजा रहे हो शुप सिंग मुस्कराया समझदार तो तुम शुरू मानो तो अपना रास्ता बदल लो दालू बाबा को इस बार पसंद नहीं आएगा कि कोई मिन्नो की साहता करे शुप सिंग का चैरा कटोर हो गया मैं दालू बाबा का नौकर नहीं हूँ तुम हो उसकी जी उजीरी करने वाले मैं तो कुल देवी की सेवा करके अपने फर्स को कर रहा हूँ शुप सिंग सब्दों को चबा करके उठा मैंने तो तुम्हें आज के हलातों को देखते हुए सला दिये आगे तुमारी मर्जी हरी सिंग ने शान सर में का लेकिन तुम लोगों को इस तरह मेरा पीछा नहीं करना चाहिए तुम ठीक कहते हो हमें सीधे सीधे तुम्हें खबर है कि देवी तिलिस में कहा है शुप सिंग गंबीर सर में बोला हाँ पूरी नहीं तो आदी और दूरी तो खबर है हरी सिंग के माथे पर बल पड़े हमें देवी की तलाश है बताओ देवी तिलिस में कहा है मैं नहीं बता सकता क्यों देवी के बारे में त तो मैं बताना दालू बाबा से गद्दारी होगी, क्योंकि तुम मिन्नों की सायता करोगी, हरी सिंग, गद्दारी उसे कहते हैं, जो किसी शरीफ इंसान से की जाए, दालू बाबा जैसे गद्दार के साथ गद्दारी करना तो एक अच्छा काम है, शुप सिंग मुस्कराया, तुम मुझे दालूबावा के किला भढ़का रहे हो हरी सिंग नती के स्वर में का नई, मैं समझा नहीं रहूँ नई, मैं समझा रहूँ कि तुम बुरे इंसान का साथ दे रहो गला रास्ते पर चल रहो, अभी भी वक्त है ये रास्ता छोड़कर हमारे साथ कदम मिला लो गद्दारी से गद्दारी करना बुरा नहीं होता बता हरी सिंग देवी तिलिस में का है शुप सिंग की निगा हरी सिंग पर थी मैं नहीं बताऊंगा, छीक है इतना ही बता दी कि देवी तिलिस में किस दिशा में है मैं कुछ नहीं बताऊंगा हरी सिंग होट भीज कर क्या उटा कीरत लाल बोला ये सीधी तरह नहीं मानने वाला इसे रास्ते पर लाना होगा शुप सिंग कटोरज़र में क्या उटा शुप सिंग कैर भरे ढंग से मुस्कराया सुना अरी सिंग अब फैसला तुई ही कर ले शुप सिंग हमारी कोई दुश्मनी नहीं है कि हमारी दुश्मनी नहीं है बलकि हम लोगों के करमों की दुश्मनी है तु गलत इंसान का साथ दे रहा है और मैं कुल देवी की रक्षा करने के लिए भाग दोड़ कर रहा हूँ बता देवी तेलिस में कहा है नहीं मैं तुमारे सवाल का जवाब नहीं दूँगा तब ही कीरत लाल ने गुस्से में कमर पफसी कटार निकाल ली हरी सिंग शुप सिंग के आखों में कटोड़ता बरसने लगी दालू बाबा ने नगरी का समय चकर रोक रखा है लेकिन किसी को भी अमर रहने का वरदान प्राप्त नहीं है हमारे सवाल का जवाब दिये बेना तू यहां से नहीं जा सकता अपना भला सोच ले तुमारी धंकी में दालू बाबा को बताऊंगा हरी सिंग दाथ भीच कर बोला शुप सिंग ने कमर पा फसा खंजा निकाल लिया तू दालू बाबा तक कब तभी पहुचेगा जब हम तुझे जिन्दा चोड़ेंगे शुप सिंग ने गुस्ते से क्या उटा तो तुम लोग मेरी जी मुझे जान की धंकी दे रहो हरी सिंग गुस्ते से बार उटा ये धंकी नहीं है बलकि सच में हम तेरी जान लेने जा रहे है तू जिन्दा रहा तो देवी के खिलाब दालू की साहयता करता रहेगा एक एक करके तेरे जैसे दालू के सब विश्वस्त आद्मियों को खत्म करना जरूरी हो गया लेकिन तेरे लिए एक मौका है जीने का इस वक्त तिलिस में देवी किस दर्शा में ये खबार हमें दे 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 और अपनी जान बचा ले शुप सिंग खतरनाक सर्म क्या उटा हरी सिंग न फुरती के साथ कमर में फजी तलवार निकाल ली शुप सिंग अग तुम मेरे हाथों से नहीं बचोगे ये गद्दार गद्दार का ही साथ देगा शुप सिंग कुरूर सर्म बोला खत्म कर दो इसे उसी चान पलक जबकती शुप सिंग के हाथों से खंजर निकला और हवा में ले रहा था वो खंजर ठीक हरी सिंग के चाती में पूरा का पूरा जाता सा हरी सिंग जोरों से चीखा तलवार हाथ से छूट गई और दोनों हाथ चाती में फजे खंजर पर जाते के चाती खून से गीली होने लगी उसके चैरे पर पीड़ा के भाव थी शुप सिंग हरी सिंग लड़कडा तक है उठा तुम शुप सिंग आगे बढ़ा और जोड़दा ठोकर उसके पेट में मारी हरी सिंग जमीन पर लड़कतर चला गया शुप सिंग का चैरा गुस्ते से भर भरा पड़ा था ये तेरा आखरी वक्त हरी सिंग तुमने दालू के साथ मिलकर बहुत बुरे काम की है मुझे पत्थर का बुद बना कर देर सो बरस तक जूटी सजा दे दी क्योंकि मैं देवी का वफदार था अभी भी वक्त है अपने किये का पच्छात आप कर लो बता दो देवी कहा है तिलिस में नई दर्द उसे तड़पता हरी सिंग क्या उठा नई बताऊंगा तुम कीरत लाल शुप सिंग मौत से बरे सर्म बोला एक ही बार में इसकी गर्दान लग कर दो कीरत लाल फौरान आगे बढ़ा और देखती देखती एक ही बार में कटार से हरी सिंग की गर्दान लग कर दी सिर्दूर जा गिरा हरी सिंग का शरीर जोरों से तड़पने लगा बहता खून जमीन को सुर्प कर रहा था दिल धेला देने वाला दृष्ट सामने था परन तु तीनों के चैरे कटोर हुए पड़े थे परताब सिंग शुप सिंग कटोर सर में क्या उटा हाँ गड़ा को दो और इसका सिर्फ जमीन में दफन करके उपर मिट्टी डाल दो ऐसा मत करो शुप सिंग परताब सिंग बोला क्यों शुप सिंग न परताब सिंग को देखा नगरी में हर कोई जानता है कि दुश्मन को खत्म करके शुप सिंग उसका सिर्फ काटकर जमीन में दफन कर देता है बिना सिर्की लाश देर सो बरस पहले जब भी नज़र आती तो सब जान चाथ जिते कि तुमने उसे मारा है परताब सिंग ने का तुम कहना चाते हो कि ऐसा करने से दालू समझ जाएगा कि हरी सिंग को मैंने मारा है परताब सिंग ने सहमती से से रडाकर का हाँ और इस वक्त हम दालू से मकाबला करने की स्थिती में नहीं है इसलिए अब मुझे दालू का डर नहीं देवी देड़ सोबर अजबाद बाफेश आ चुकी है देवी की सेवा की खातिरी मैंने हरी सिंग की जान लिए देवी मेरी सायता करेगी इस सेवा की रा में अगर दालू मेरी जान भी ले ले तो मुझे कोई दुख नहीं होगा क्योंकि अब छिपकर दालू से नहीं लड़ा जा सकता गड़ा को दो और इसिंग के सिर्व को दबा दो उपर मिट्टी डाल दो जय कुल देवी शुप सिंग कहते हुए बेखौफ आगे बढ़ा और मृत हरी सिंग के सीने में धसा खंजन निकाल कर उसे साफ करके कमर पर लगाया और हरी सिंग के नीचे पड़ी तलवार उठाई और दस बारा कतम दूर जाका तलवार की नोक में कट्टा कोदने लगा सिर्व दफन करने के लिए सॉरी सिर्व दफन करने के लिए इसलिए मैं इससे नहीं बाड़ रा था कीरे अटलाल खून में डूबी कटार को साफ करने में वैस्त था बहुत पक्का निकला हरी सिंग हमारे सवाल का जवाब नहीं दिया जान दे दी कीरे अटलाल बोला पक्का नहीं था शुप सिंग थीके सवर में क्या उटा यूँ समझो कि इसकी जान धोके से चली गई क्या मतलब? इसे यकीन नहीं हो रहा था कि हम इसकी जान ले सकते हैं शुप सिंग ने गहरी सांस ले अगर इसे मालूम होता कि हम वास्ता में इसकी जान ले लेंगे तो यह हमारे सवाल का जवाब दे देता इसने ऐसा क्यों सोचा कि हम इसे नहीं मारेंगे इसलिए कि नगरी में डालू बावा से ताकतवार और कोई दूसरा नहीं ऐसे में हम इसे मार कर डालू बावा से क्यों दुश्मन ही लेंगे यही सोचा था इसने तब ही तो छाती तानकर खड़ा रहा लेकिन बेवकूब इस बात का एसास नहीं था कि देवी के आयत में जो ये काम कर रहा है वो हम नहीं करने देंगे शुप सिंग की आवाज काफी अतक शान्त हो चुकी थी परंतु चेहरे पर गुस्सा मौजूद था शुप सिंग ने देड़ फीड गड़ा खोद लिया कीरतलाल सेरला कीरतलाल ने लोलका पड़ा हरी सिंग के सिर को बालों से पकड़ा और परताब सिंग की तरह बढ़ गया बून बून लहू अभी भी जमीन पर गिर रहा था कीरत लाल न कटा से गड़े में डाला तो प्रताप सिंग मिठी से पुना गड़ा भरने लगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाख करते हैं और मिलते हैं कौन लेगा ताज के दूसरे भाग में अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्नवाद